Hello student, welcome to New Lakshya Academy. आज का जो टॉपिक रहेगा आपका Gravitation. आज हम समझेंगे कि Gravitation क्या होते हैं। Gravitation अक्सर इस टॉपिक में बच्चों को दिक्कत आती है कि भाई हम कैसे समझना है, वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि कैपिटल जी का मतलब क्या होता है, स्मॉल जी का मतलब क्या होता है। आज के क्लास में, आज के बाद आपको कहीं पर भी आपको उधर उधर जाने की जरूरत नहीं है। आज के क्लास में आपको समझाऊंगा Gravitation क्या होता है, कैपिटल जी और स्मॉल जी का मतलब क्या होता है, सब चीज। तो Gravitation का मतलब क्या होता है? गुरुत्वाकर्षण। ये आपका क्या होता है? गुरुत्वाकर्षण होता है। इसके अंदर मैं आपको सबसे पहले समझाऊंगा universal, universal, universal law of gravitation, universal law of gravitation. इसको क्या बोलते हैं? यूनिवर्सल का मतलब होता है सार्वभौमिक, सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत। क्या है आपका? यूनिवर्सल law of gravitation, सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत। अब ये सिद्धांत क्या है तो मैं आपको पहले समझाऊंगा क्या है। देखो, इसके बारे में न्यूटन ने बताया था कि इस संसार के अंदर, इस संसार के अंदर कोई भी दो ऑब्जेक्ट, कितने? कोई भी दो ऑब्जेक्ट अगर उसके पास क्या हो, खुद का मास हो, उसके पास क्या हो, खुद का मास हो, तो जितनी फोर्स फर्स्ट ऑब्जेक्ट सेकंड पर लगाती है उतनी ही फोर्स, उतनी ही बल सेकंड ऑब्जेक्ट फर्स्ट पर लगाती है। ये बताया था न्यूटन ने किसके बारे में? Universal law of gravitation. इसी का नाम क्या रखा गया? Newton's universal law of gravitation. अब मैं आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि कैसे। देखो, जैसे कि मान लो आपके पास दो ऑब्जेक्ट है, आपके पास कितने ऑब्जेक्ट है? एक ऑब्जेक्ट आपका ये हो गया। न्यूटन ने क्या बोला कि आप कोई भी दो ऑब्जेक्ट लो, कोई भी दो ऑब्जेक्ट लो, जैसे आपका ऑब्जेक्ट नंबर वन ये है और एक ऑब्जेक्ट आपका ये है। आपके पास कितने ऑब्जेक्ट है? ये है, ये आपका वस्तु वन, वस्तु वन और ये क्या है आपका वस्तु टू। ये आपका वस्तु वन है और वस्तु टू है। अगर इसका मास है, इसका मास का है क्या है आपका एम वन, इसका मास क्या आपका m1, इसका मास क्या है m2। इसकी डिस्टेंस को मान लो, ये आपका यहाँ इसकी डिस्टेंस है, ये इसकी डिस्टेंस को आप r मान लो, ये आपकी दूरी आ गई, ठीक है, ये क्या आ गई, दूरी आ गई। अब न्यूटन ने क्या बोला कि अगर कोई भी दो ऑब्जेक्ट है, देखो आपने क्या लिया, दो ऑब्जेक्ट लिया है। न्यूटन ने ये बोला कि आप कोई भी दो ऑब्जेक्ट लो जिसके पास खुद का क्या हो, मास हो, यानी खुद का उसके पास द्रव्यमान हो। तो न्यूटन ने ये बोला कि जितना फोर्स, न्यूटन ने ये बोला कि जितना फोर्स, जितना फोर्स फर्स्ट ऑब्जेक्ट, न्यूटन ने ये बोला कि भाई जितना फोर्स फर्स्ट ऑब्जेक्ट सेकंड पर लगाती है, जितना फोर्स फर्स्ट ऑब्जेक्ट पहली वस्तु दूसरी पर लगाती है, उतना ही फोर्स, उतना ही फोर्स जो है सेकंड वाली वस्तु फर्स्ट वाले वस्तु पर लगाती है। मैं आपको रिपीट करके समझा रहा हूं। देखो न्यूटन ने क्या बोला कि इस संसार में कोई भी ऑब्जेक्ट है, कोई भी दो ऑब्जेक्ट आप लो जिसके पास खुद का, उसके पास क्या होना चाहिए, उसके पास मास होना चाहिए। तो अगर फर्स्ट ऑब्जेक्ट जितना फोर्स सेकंड ऑब्जेक्ट पर लगाएगी उतना ही force second object first object पर लगाएगी। इसका मतलब ये क्या हो गया, यहाँ पर फोर्स क्या होते हैं, बराबर होते हैं। फोर्स क्या होता है आपका, यानी F1 बराबर क्या होता है F2, यानी F1 और F2 क्या होते हैं आपस में बराबर होते हैं। ये न्यूटन ने बताया था कि जो फोर्स लगेगा F1 बराबर क्या होगा आपका F2, यानी यहाँ का फोर्स क्या लग रहा है आपका F1, यहाँ का फोर्स क्या लग रहा है F2। तो यहाँ इन दोनों का फोर्स की जो वैल्यू क्या होती है आपस में क्या होती है, इक्वल होती है। ये न्यूटन बताया था और इसी को हम क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल law of gravitation, सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत। अब यहां से एक फॉर्मूला ड्राइव होता है, मैं आपको बताऊंगा कैसे क्या है ये फॉर्मूला। देखो यहां से आपका एक फॉर्मूला ड्राइव होता है, इसका मतलब क्या होता है, एफ, एफ बराबर क्या होता है, capital G, capital G first object का मास इंटू में सेकंड ऑब्जेक्ट का मास अपॉन में आर का स्क्वायर। इन आर का स्क्वायर मतलब, आर का मतलब क्या है आपकी डिस्टेंस है, आर का मतलब क्या यहाँ पर डिस्टेंस है। ये आपका यहाँ से एक फॉर्मूला डिराइव होता है, एफ बराबर क्या होता है आपका, एफ बराबर capital G M one into में एम टू अपॉन में आर का स्क्वायर है। अब देखो एफ का मतलब क्या है, ये जो आपका एफ है इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं ग्रेविटेशनल, इसको क्या बोलते हैं, ग्रेविटेशनल फोर्स। इसी का नाम क्या होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स। अब हम सब समझेंगे, समझेंगे भाई ये कैपिटल जी का मतलब क्या है। इससे बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। कैपिटल जी को किस नाम से जानते हैं, कैपिटल जी को किस नाम से जानते हैं, तो इसका नाम होता है, इसका नाम होता है universal, universal gravitation, gravitation constant, कैपिटल जी को हम किस नाम से जानते हैं? कैपिटल जी का नाम होता है यूनिवर्सल Gravitation, Gravitation कांस्टेंट। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? सार्वभौमिक, सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्वाकर्षण नियतांक। इसका मतलब यह है। कैपिटल जी को हम कि-, हम किस नाम से जानते हैं? Universal gravitation constant. अब कांस्टेंट का मतलब क्या होता है? कोई भी चीज कांस्टेंट का मतलब होता है जिसकी वैल्यू क्या हो, फिक्स हो, जिसकी वैल्यू चेंज ना हो। तो सबसे पहले आपका ये कैपिटल जी को बोलते हैं यूनिवर्सल Gravitation कांस्टेंट। दूसरा क्वेश्चन यहां से आप, आपके एग्जाम में पूछा जाता है कैपिटल जी का वैल्यू कितना होता है? तो आप बोलोगे कैपिटल जी का वैल्यू होता है six point six seven into में टेन की पावर माइनस इलेवन न्यूटन मीटर का स्क्वायर अपॉन में केजी का स्क्वायर। कैपिटल जी का वैल्यू कितना होता है? Six point six seven into में टेन की पावर माइनस में इलेवन न्यूटन मीटर का स्क्वायर अपॉन में केजी का स्क्वायर, ये होता है। अब सवाल में <coughs> सॉरी, अब सवाल में आपसे पूछता है कि भाई कैपिटल जी की वैल्यू कितनी होती है? आप बोलोगे six point six seven into में टेन की पावर माइनस में इलेवन न्यूटन मीटर स्क्वायर अपॉन में केजी का स्क्वायर। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाएगा भाई कैपिटल जी का यूनिट, यह क्या है आपका कैपिटल जी का यूनिट है, इसको क्या बोलते हैं? मात्रक। यह आपका क्या है? कैपिटल जी का यूनिट, जिसको हिंदी में आप क्या बोलते हो? मात्रक बोलते हो, ये है। तो कैपिटल जी आपको समझ में जरूर आया होगा कि कैपिटल जी क्या होता है, यूनिवर्सल, यूनिवर्सल Gravitation कांस्टेंट इसको बोलते हैं। बच्चे जो है कैपिटल जी और स्मॉल जी में अंतर को नहीं समझ पाते हैं, उसी को, उसी जो वही जो कंफ्यूजन आपको रहती है उसी को आज के क्लास में हम दूर करने वाले हैं। तो ये क्या है आपका कैपिटल जी को बोलते हैं यूनिवर्सल Gravitation कांस्टेंट। इसकी वैल्यू होती है सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंटू में टेन की पावर माइनस में इलेवन, ये आ गया। इसकी यूनिट क्या होती है? न्यूटन मीटर का स्क्वायर अपॉन में केजी का स्क्वायर, इसको बोलते हैं कैपिटल जी। अब हम समझते हैं स्मॉल जी के बारे में। अब आपका क्या है? स्मॉल जी, इसको बोलते हैं स्मॉल जी। बच्चे को बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होती है कैपिटल जी और स्मॉल जी में। जो आपका स्मॉल जी है, स्मॉल जी, इसका कंप्लीट नाम क्या होता है? Acceleration, acceleration due to gravity, acceleration due to gravity. Small G को क्या बोलते हैं? Acceleration due to gravity. एक बात और, एक बात आप याद रखना, जो कैपिटल जी होता है उसकी वैल्यू हमेशा फिक्स होती है। क्या होती है? कैपिटल जी की वैल्यू क्या होती है? कांस्टेंट होती है। चाहे आप किसी भी प्लेनेट, प्लेनेट पर चले जाओ, चाहे आप अर्थ पर हो, चाहे मून पर, जुपिटर पर, सैटर्न पर, वेनस पर, किसी भी प्लेनेट पर चले जाओ, किसी भी प्लेनेट पर चले जाओ, वहां पर क्या होता है, कैपिटल जी की जो वैल्यू होती है हमेशा फिक्स होती है। हर एक प्लेनेट के लिए कैपिटल जी की वैल्यू फिक्स होती है, लेकिन स्मॉल जी की जो वैल्यू होती है अलग अलग प्लेनेट के लिए, अलग अलग ग्रहों के लिए क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं। ये बात ध्यान रखना। ये जो है ये कैसे निकालते हैं, इसका फॉर्मूला क्या होता है स्मॉल जी का, तो आप बोलोगे कैपिटल जी एम अपॉन में आर का स्क्वायर। ये आपका क्या है, स्मॉल जी का वैल्यू निकालने का ये है। अगर मैं आपसे पूछूंगा कि भाई एम का मतलब क्या है, तो आप बताओगे ये क्या होता है आपका mass of, mass of planet, और ये क्या होता है आपका आर, तो आप बोलोगे radius of, radius of planet. Mass का मतलब होता है द्रव्यमान, रेडियस का मतलब क्या होता है, त्रिज्या, ये होता है। स्मॉल जी को किस नाम से जानते हैं, एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। हम जी की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो आपको जी कैपिटल जी एम और अपॉन में आर का स्क्वायर। एम का मतलब क्या है, मास ऑफ प्लेनेट, और आर का मतलब क्या है, रेडियस ऑफ प्लेनेट। अगर मान लो आपको निकालना अर्थ का, आपको क्या निकालना है, अर्थ पर ग्रेविटी कैलकुलेट करना, तो आप कैसे कैलकुलेट करोगे, तो कैपिटल जी की तो वैल्यू कितनी है, फिक्स है, और यहाँ पर क्या लोगे, एम मास ऑफ, यहाँ पर क्या लोगे, मास ऑफ अर्थ, और यहाँ पर क्या लोगे, रेडियस ऑफ अर्थ। यानी कि अलग अलग प्लेनेट के लिए अलग अलग आपको वैल्यू पता होना चाहिए। अगर मान लो, अगर मान लो मून का निकालना है, तो आप यहाँ पर क्या लोगे, मास ऑफ मून, और क्या लोगे यहाँ पर, मास ऑफ मून, मून का रेडियस, रेडियस ऑफ मून लोगे, तो अलग अलग प्लेनेट के लिए आपका स्मॉल जी की वैल्यू होती है अलग अलग आती है। इसके अलावा अगर मैं आपसे पूछूंगा कि अर्थ पर, अर्थ, अर्थ पर स्मॉल जी की वैल्यू कितनी है, ग्रेविटी कितनी है, तो कैसे निकाला होगा, तो यहाँ पर आप एम, यानी कि यहाँ पर आप क्या पुट करोगे, मास ऑफ अर्थ, यहाँ पर क्या पुट करोगे, रेडियस ऑफ अर्थ, और कैपिटल जी की वैल्यू कितनी होती है, six point six seven into में टेन की पावर माइनस में eleven newton metre square upon में केजी का स्क्वायर। अगर इसमें पुट कर दोगे तो आपका अर्थ का क्या निकल जाएगा, वैल्यू निकल जाएगा, यानी अर्थ पर ग्रेविटी कितनी है। तो ये कहां से आया, नाइन पॉइंट 9.8 मीटर पर सेकंड का स्क्वायर। ये आया कैसे, ये आया कैसे? तो आप इसमें पुट करोगे तो यहां से आपका अर्थ का ये निकला है। अगर मैं यहां से आपसे पूछ लूंगा कि भाई मून का ग्रेविटी कितना होता है, मून, मून का ग्रेविटी कितना होता है, तो मून का ग्रेविटी आप कैसे निकालोगे? तो इसमें पुट करोगे, यहां पर क्या लोगे, यहां पर आप लोगे मून का मास, यहां पर क्या लोगे आप, रेडियस ऑफ मून, यहां पर पुट कर दोगे तो आपका क्या आ जाएगा, मून पर ग्रेविटी कैलकुलेट हो जाएगा, ग्रेविटी आ जाएगा इस तरीके से। ले, लेकिन इस होता कितना है, तो आप बोलोगे 1.63 मीटर पर सेकंड का स्क्वायर। अब यहां से आपको एक नोट याद रखना है, यहां से क्या करना है, एक नोट याद रखना है कि अगर मैं आपसे पूछूंगा कि भाई मून पर जो ग्रेविटी है, मून का जो ग्रेविटी है, यानी कि आप याद रखोगे जो मून का जो ग्रेविटी है वो अर्थ के, अर्थ के ग्रेविटी का कितना होता है, वन बाय सिक्स होता है। देखो मून का ग्रेविटी कितना होता है, 1.63 मीटर पर सेकंड का स्क्वायर होता है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि भाई मून का ग्रेविटी कितना होता है, तो आप बोलोगे अर्थ का ग्रेविटी का वन बाय सिक्स, यानी अर्थ के ग्रेविटी को आप किससे डिवाइड कर दोगे, 6 से डिवाइड कर दोगे तो मून का ग्रेविटी आ जाएगा। ये भी आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है पेपर में। ये सारे के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। आई होप आप सभी को समझ में आया होगा। कैपिटल जी क्या होता है और स्मॉल जी क्या होता है। कैपिटल जी जो है उसकी वैल्यू हमेशा हर एक ग्रहों के लिए, हर एक प्लेनेट के लिए फिक्स होता है, लेकिन स्मॉल जी की जो वैल्यू होती है हर एक प्लेनेट के लिए अलग-अलग होती है, ये फिक्स नहीं होते हैं। ये समझेंगे, ये हो गया। इसके बाद मैं आपको समझाऊंगा कि वेरिएशन ऑफ, यहां से very very important point, very very important variation of, variation of value of G, value of G, variation of value of G, depth and, depth and height. अब इसका मतलब क्या है, देखो सतह से ऊपर या नीचे जाने पर जाने पर जी के मान में परिवर्तन, जी के मान में परिवर्तन। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है कि क्या लिखा हुआ है कि variation of value of G depth and height, यानी कि अर्थ के सरफेस से, देखो अर्थ के सरफेस पर, अर्थ के सरफेस से आप ऊपर की तरफ जा रहे हो, अर्थ के सरफेस से आप नीचे की तरफ जा रहे हो, डाउनवर्ड जा रहे हो, तो जी की वैल्यू में क्या फर्क आता है, ये पॉइंट है। इससे एग्जाम में क्वेश्चन बहुत ज्यादा बनते हैं। देखो ध्यान से, मैं आपको एक डायग्राम से समझाऊंगा। जैसे ये आपका एक डायग्राम है, ये है, ये क्या है आपका अर्थ, अर्थ का ये क्या हो गया आपका सेंटर। आपको इतना पता होना चाहिए जो जी की वैल्यू कितनी है 9.8 मीटर पर सेकंड जो है ये अर्थ के सरफेस पर है। जो आपका जी है स्मॉल जी, इसकी वैल्यू कितनी है 9.8 मीटर पर सेकंड का स्क्वायर। अब जो ये जो आपकी वैल्यू है, ये जो वैल्यू है अर्थ के सरफेस की है, यानी अर्थ का देखो ये अर्थ का सरफेस है, ये सरफेस है, यानी अर्थ के सरफेस पर ये जो आपका अर्थ दिख रहा है, अर्थ के सरफेस है, ये अर्थ के सतह पर इतनी वैल्यू है जी की। यहाँ पर ये आपका अर्थ का क्या है, सरफेस है, तो यहाँ पर वैल्यू कितनी है 9.8 मीटर पर सेकंड का स्क्वायर। अब यहाँ से आपको मैं जो समझाऊंगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अगर आप अर्थ के सरफेस से, अगर आप देखो अर्थ के सरफेस पर जी की वैल्यू कितनी है 9.8 मीटर पर सेकंड का स्क्वायर है, लेकिन अगर आप अर्थ के सरफेस से ऊपर की तरफ जा रहे हो, अर्थ के सरफेस से कहाँ जा रहे हो भाई आप, ऊपर की तरफ जा रहे हो, अर्थ के सरफेस से अगर आप ऊपर की तरफ जा रहे हो तो आप लोग मुझे बताओगे कि भाई जी की मान में क्या परिवर्तन आ रहा है। तो अगर आप अर्थ के सरफेस से आप हाइट पर जा रहे हो, ऊपर की तरफ जा रहे हो, हाइट पर जा रहे हो, इस तरीके से हाइट पर जा रहे हो इस तरीके से, तो जी की वैल्यू में क्या फर्क आता है, तो मैं आपको बता दूंगा कि अगर आप, अगर आप किसी अर्थ के सरफेस से हाइट पर जा रहे हो, यानी अर्थ के सरफेस से ऊपर की तरफ जा रहे हो, यहां से ये आपका सरफेस है, आप यहां से आप ऊपर चलना स्टार्ट कर दो, तो क्या होगा, अगर आप अर्थ के सरफेस से आप ऊपर की तरफ जा रहे हो तो जी की वैल्यू क्या होती है, घटती है। जी की वैल्यू क्या होती है, घटती है। या ऐसे बोल सकते हो कि भाई ऊपर से लेकर अर्थ के सरफेस की तरफ आओगे तो जी की वैल्यू क्या होती है, बढ़ती है। यानी आप अर्थ के सरफेस से अगर आप ऊपर की तरफ जा रहे हो तो वैल्यू क्या हो जाएगी, 9 8 7 6 5 इस तरीके से आ जाएगा। यानी अर्थ के सरफेस से आप कहाँ जा रहे हो, ऊपर की तरफ जा रहे हो, तो जी की वैल्यू क्या होती है, घटती है। अब यहां से एक क्वेश्चन और मैं आपको समझाऊंगा।
वेट बराबर क्या होता है, एम इंटू में जी। वेट बराबर क्या होता है आपका, एम इंटू में जी। वेट का फॉर्मूला क्या होता है, एम इंटू में जी। अब देखो ध्यान से, अगर मैं आपसे पूछूंगा वेट और जी में कैसा रिलेशन है, वेट और जी में कैसा रिलेशन है, आप बोलोगे डायरेक्टली रिलेशन है। इसका मतलब क्या है, अगर आप जी की वैल्यू इंक्रीज होगी तो डब्ल्यू भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। अगर जी की वैल्यू कम घटेगी तो आपका डब्ल्यू भी क्या होगा, घटेगा। इसका मतलब ये होता है। अब देखो ध्यान से, जैसे अर्थ के सरफेस पर कितना है, 9.8 मीटर पर सेकंड का स्क्वायर है, ये किसका, ग्रेविटी की वैल्यू है। लेकिन आप अर्थ के सरफेस से आप ऊपर की तरफ जाओगे तो आप ऊपर की तरफ जाओगे तो जी की वैल्यू क्या होती है, घटती है। तो आप मुझे बता दो डब्ल्यू की वैल्यू क्या होगी, अगर आप जी की वैल्यू, जी की वैल्यू क्या हो रही है, घट रही है, तो आपका डब्ल्यू भी क्या होगा, घटेगा, वेट भी क्या होगा, घटेगा। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। अगर इसी तरीके से अगर आपका ये क्या है, अर्थ का सेंटर है, ये आपका अर्थ का क्या है, सेंटर है, ये आपका क्या है, अर्थ का सेंटर यानी कि केंद्र है, ये आपका अर्थ का केंद्र है। अगर आप, अगर आप अर्थ के सरफेस से, अगर आप अर्थ के सरफेस से अर्थ के सेंटर की तरफ आना स्टार्ट कर दो, यानी अर्थ के सेंटर की तरफ आने, आना स्टार्ट कर दो, अर्थ के सेंटर, यानी आपने क्या किया, अर्थ का जो सरफेस है इस सरफेस से अर्थ के सेंटर की तरफ आना स्टार्ट कर दो, अर्थ के सेंटर की तरफ आना स्टार्ट कर दो, तो जी की वैल्यू क्या होगा, आप बोलोगे जी की वैल्यू घटेगी, तो डब्ल्यू भी क्या होगा आपकी, घटेगी। यानी अर्थ के सेंट, अर्थ के सरफेस से आप अर्थ के केंद्र तक, यानी अर्थ के सरफेस से आप कहाँ आ रहे हो, केंद्र की तरफ आ रहे हो, अर्थ के केंद्र की तरफ आ रहे हो, यानी कि अर्थ के सरफेस से आप नीचे की तरफ आ रहे हो, तो जी की वैल्यू क्या होती है, घटती है, तो डब्ल्यू भी क्या होगा, घटेगी। अर्थ के जो आप बिल्कुल अर्थ के सेंटर पर आ जाओ, अर्थ के सेंटर पर आ जाओ, तो अर्थ के सेंटर पर जी की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। आप ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि अर्थ के सेंटर पर जी की वैल्यू कितनी होती है, तो आप बोलोगे अर्थ के सेंटर पर जी की वैल्यू जीरो होती है, आ, आ, जीरो होती है। अगर ये चीज बताओ तो वेट क्या होगा, तो आपको पता है वेट बराबर क्या होता है, एम इंटू में जी। तो वेट क्या होगा, मास मान लो कुछ भी है, मास मान लो कुछ भी है, अगर जी की वैल्यू कितनी हो गई, जीरो हो गई, जीरो हो गई, तो वेट भी क्या होगा, जीरो होगा। यानी कि अर्थ के सेंटर पर आपको वेट कैसा फील होगा, जीरो फील होगा। और यानी कि अर्थ के सेंटर पर जी की वैल्यू जीरो है तो वेट भी क्या होगा, जीरो हो जाएगा। ऐसे हमने प्रूफ कर लिया।
और इसको हम वेट जीरो का मतलब क्या होगा, आपको कैसा फील होगा, वेट लेस, भारहीन आपको फील होगा, भारहीन। यानी आपको ये चीज समझ में आ गया कि अर्थ के स-, अर्थ के सरफेस पर वैल्यू कितनी है जी की, 9.8 मीटर पर सेकंड का स्क्वायर। अगर आप अर्थ के सरफेस से ऊपर की तरफ जा रहे हो तो जी की वैल्यू क्या होती है, घटती है, तो डब्ल्यू भी क्या होगी, घटेगी। इसी तरीके से अगर अर्थ के स-, अर्थ के सरफेस से आप कहाँ जा रहे हो, अर्थ के सेंटर की तरफ जा रहे हो, अर्थ के यहाँ से आप सेंटर की तरफ जा रहे हो तो जी की वैल्यू क्या होती है, घटती है, तो डब्ल्यू भी क्या होगी, घटेगी। अर्थ के सेंटर पर जी की वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है, तो वेट भी क्या होगा, जीरो होगा। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके एग्जाम में लगातार पूछे जाते हैं, क्या होता है वेरिएशन। उसके अलावा आप ऐसे भी बोल सकते हो कि भाई अगर अर्थ के सेंटर से हम अर्थ के सरफेस की तरफ चलना स्टार्ट कर दे, अगर आप अर्थ के सेंटर से आप ऊपर की तरफ, यहाँ से आप यहाँ से ऊपर की तरफ चलना स्टार्ट कर दोगे तो जी की वैल्यू क्या होगी, बढ़ेगी बढ़ेगी, डब्ल्यू भी क्या होगा, बढ़ेगा। ये हो गया। अब एक पॉइंट मैं आपको और समझाऊँगा इसके बारे में। Next point, variation of, variation of value of G, value of G due to the, due to the, due to the surface of earth. आप देखो ये क्या है, इसका मतलब, इसका मतलब क्या है, यानी पृथ्वी के आकार के, आकार के, आकार के हिसाब से, आकार के हिसाब से जी के, जी के मान में परिवर्तन। अब ये क्या है, क्या लिखा हुआ है, variation of value of G due to the surface of earth, यानी अर्थ का जो सरफेस है, अर्थ के जो सरफेस है उसके अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग जी की वैल्यू कहाँ पर कितनी होती है, कैसे कैसे चेंज होती है, कैसे कैसे परिवर्तन आते हैं, मैं आपको एक डायग्राम से समझाऊँगा। Very very important for exam. आप लोगों को सभी को जरूर, ये बात जरूर पता होगी कि भाई जो अर्थ जो है, अर्थ बिल्कुल गोल नहीं है, उसकी शेप कैसी है, जियोइड, जियोइड है। क्या है, जियोइड है। तो अर्थ की सरफेस कैसी होती है, इस तरीके से होती है, इस तरीके से।
यानी अर्थ का शेप कैसा है, पूरा गोल नहीं होता, ये जियोइड होते हैं। ये हल्की सी चिपटी इधर से देखो, यहाँ से ऐसे फैली है और यहाँ से ये चपटी आप बोल सकते हो, जियोइड होती है। पूरा सर्कल, अर्थ हमारा पूरा सर्कल गोल नहीं है, ऐसी होती है। आप देखो ध्यान से, यह आपका अर्थ का क्या हो गया, सेंटर। यह आपका अर्थ का क्या हो गया, सेंटर हो गया, ये हो गया। आपको इतना पता होगा, ये अर्थ के यहाँ पर, अर्थ के सरफेस से ये है, ये आपका अर्थ का क्या हो गया, सेंटर हो गया। अच्छा मुझे एक चीज बताओ, आप इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, पोल। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं, ध्रुव। यहां से यहां तक की जो लाइनिंग होती है, ये लाइनिंग, इसको, इसको क्या बोलते हैं, इक्वेटर। इसको क्या बोलते हैं, इक्वेटर। यहां पर आपका क्या होता है, पोल होता है। यहां पर क्या होता है आपका, इक्वेटर होता है। अब मुझे बता दो, यहां से यहां तक की दूरी को क्या बोलेंगे, आर, और ये क्या आपका इक्वेटर, तो आप लगा दोगे ई। यहां से यहां तक की दूरी को क्या बोलेंगे, आर ई। आर का मतलब क्या है, रेडियस यानी कि दूरी, और ई का मतलब क्या है, इक्वेटर। यहां से यहां से लेकर यहां तक की दूरी, दूरी को क्या बोलेंगे, आर ई, मतलब कि रेडियस ऑफ इक्वेटर, यानी कि आप दूरी बोल सकते हो। यहां से यहां तक की दूरी को क्या बोलेंगे, आर और पी। ये पोल के लिए है, ये किसके लिए है, पोल के लिए है। यहां से यहां तक की दूरी को क्या बोलते हैं, आर पी, और यहां से लेकर यहां से लेकर यहां तक, यहां तक की दूरी को क्या बोलते हैं, आर ई बोलते हैं। अब यहां से क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी मैं आपको समझाऊंगा। देखो, अच्छा मुझे एक चीज आपको यहां पर दिख रहा होगा सभी बच्चों को, ये बताओ आर पी की वैल्यू ज्यादा है या आर ई की वैल्यू ज्यादा है? तो सबको दिख रहा है आर ई की वैल्यू क्या होती है, ग्रेटर होती है। आर ई की वैल्यू क्या होती है, ग्रेटर होती है, किससे, आर पी से। ये बात सबको समझ में आ गया कि वो ये यहां से देखो इक्वेटर से लेकर अर्थ के सेंटर तक जो है यहाँ तक की दूरी क्या है, ज्यादा है, और यहाँ तक ये आपका पोल से लेकर अर्थ के सेंटर तक की दूरी क्या है, कम है, यानी आर ई की वैल्यू ग्रेटर है आर पी से, ये है। अब यहां से देखो क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको एक रिलेशन पता होगा, जी बराबर क्या होता है, capital G capital M R का स्क्वायर। अब आपको क्या देखना है, आर के बारे में देखना है। ये अगर मैं आपसे पूछूंगा कि जी स्मॉल जी और कैपिटल आर आर में कैसा रिलेशन है, देखो ये आपका ऊपर लिखा हुआ है, ये क्या लिखा हुआ है, नीचे लिखा हुआ है, यानी इनके बीच में कैपिटल, सॉरी स्मॉल जी और आर के बीच में कैसा रिलेशन है, इनवर्सली रिलेशन है। कैसे रिलेशन है, इनवर्सली रिलेशन है। इनवर्सली रिलेशन का मतलब क्या होता है, अगर आप एक चीज को बढ़ा रहे हो दूसरा चीज क्या होगा, कम होगा। इनवर्सली रिलेशन का मतलब ये है। अब देखो यहाँ पर आपका क्या है, आर ई की वैल्यू क्या है, ज्यादा। अगर यहाँ पर आपका देखो ध्यान से, आ, यहाँ पर क्या है, आर ई की वैल्यू क्या है, ज्यादा है। तो अगर आर ई की वैल्यू ज्यादा हो जाए, आर ई की वैल्यू क्या हो जाए, ज्यादा हो जाए, तो जी की वैल्यू क्या होगी, कम होगी। जी की वैल्यू क्या होगी, कम होगी। तो यहाँ से आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है कि अगर आर ई की वैल्यू देखो, इक्वेटर पर आर ई की वैल्यू कितना है, आर ई की वैल्यू कितना है, ज्यादा है। अगर आर ई की वैल्यू ज्यादा हो जाए, ज्यादा हो जाए, आर की वैल्यू ज्यादा हो जाए, तो ग्रेविटी जो आपका ग्रेविटी है वहां पर क्या होगी, कम होगी। यानी आप बोल सकते हो इक्वेटर पर, इक्वेटर पर जी की वैल्यू, जी की वैल्यू, जी की वैल्यू यानी जी की मान मिनिमम होती है। क्या होती है, मिनिमम होती है। नेक्स्ट पॉइंट, आप देखो ध्यान से, इस पोल को देखो, इसको और इसको देखो, यहाँ पर आरपी की वैल्यू कितनी है, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी कितनी है, कम है। पोल और अर्थ के सेंटर, सेंटर की दूरी कितनी है, कम है। अगर मान लो कि दूरी का मतलब ये आर की वैल्यू अगर कम हो जाए, आर की वैल्यू क्या हो जाए, कम हो जाए, तो जी की वैल्यू क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। यानी आपको ये दिख गया कि पोल पर, पोल और अर्थ के सेंटर के बीच की जो दूरी है क्या है, कम है। ये दूरी कम है तो जी की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा। यानी आप ऐसे बोल सकते हो पोल पर, पोल पर जी की वैल्यू, जी की वैल्यू मैक्सिमम होती है। कितनी होती है, मैक्सिमम, मैक्सिमम यानी कि अधिकतम होती है, अधिकतम होती है। आपसे एग्जाम में क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा, जी की वैल्यू कहां पर मैक्सिमम होती है, तो आप बोलोगे पोल पर जी की वैल्यू क्या होती है, मैक्सिमम होती है। अगर आपसे पूछा जाएगा जी की वैल्यू मिनिमम कहां पर होती है, तो आप बोलोगे इक्वेटर पर क्या होती है, जी की वैल्यू क्या होती है, मिनिमम, मिनिमम होती है, न्यूनतम होती है। ये आपसे डायरेक्ट पेपर में एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपको Gravitation समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।